Hello guys, this is Toolx और इन this video मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हम corona render setting in 3ds Max में कोरोना रेंडर सेटिंग्स क्या होती है, उसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो क्या होती है और ऑल एंड पासिस बताऊंगा कि पासिस का यूज़ क्यों किया जाता है जो हम इसमें पासिस दिए जाते हैं। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिसने भी अभी तक चैनल को लाइक नहीं किया जाके लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। तो हम अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम पहले सबसे पहले हम एक फ़ाइल ले लेते हैं जिसमें हम इन सब का टेस्ट करेंगे। तो मैंने कुछ कैमरा बनाए थे, तो हम सेकंड एक हेडफोन का हम रेफरेंस ले लेते हैं। और मैंने यहाँ पे हेडफोन्स बनाए थे कुछ, और यहाँ पे मैंने कैमरा और लाइटिंग की है। अगर तुम्हें पता चाहिए ट्यूटोरियल इस पे भी कि कैमरा और लाइटिंग की सेटिंग कैसे की जाती है तो मैं उसमें भी वीडियो बना दूँगा। और अभी हम फ़िलहाल के लिए हम इस कैमरे को ऑफ़ कर लेते हैं, सॉरी कैमरा कैमरा और लाइटिंग को ऑफ़ कर देते हैं और हम अब इस पर स्टार्ट करते हैं। और इसका पहले ग्रिड ऑन कर लेते हैं ताकि हमें थोड़ा एग्जैक्ट पोजीशन लोकेशन पता चल सके, सॉरी पोजीशन पता चल सके। अब हम यहाँ पे खोलते हैं रेंडर सेटअप। अब ये होता है या तो आप यहाँ पे F10 दबा सकते हो, शॉर्टकट की है, या तो आप यहाँ से डायरेक्ट कर सकते हो। उससे पहले हमें हमने अगर तुम वीरे पे हो तो हमें कोरोना को कन्वर्ट करना पड़ता है ताकि सारे मटेरियल कन्वर्ट हो सके कोरोना में। तो यहाँ पे की कर सकते हो जहाँ पे अभी मैंने किया। अब यहाँ से तुम जाके या तो F10 दबाओ या तो तुम यहाँ से डायरेक्ट रेंडर सेटअप पे चले जाओ। सेटिंग खोली तो यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आ जाती है। हमें रेंडर्स को हमेशा कोरोना रेंडर पे रखना है। यहाँ पे ये कुछ व्यू टू रेंडर्स दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे पर्सपेक्टिव ये तुम सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे कोरोना मैंने कैम सेट किया है। यहाँ पे लॉक कर देंगे ताकि जब हम स्टार्ट इंटरेक्टिव कर रहे हो तो सिर्फ हमें कैमरा का एंगल दिखाई दिए। तो नीचे कुछ है सिंगल, अगर तुम्हें सिंगल आउटपुट चाहिए, एक ही फ्रेम का चाहिए तो जिस फ्रेम पर आपने सेट किया होगा उसी फ्रेम का आपको वहाँ पे दिखाई देंगे। और यहाँ पे एक्टिव टाइम सेगमेंट है, यानी एक्टिव टाइम सेगमेंट में जितने तुमने एनिमेशन दे रखा है। रेंज में जितने जहाँ से जिस रेंज तक तुम्हें चाहिए, अगर थर्टी फ्रेम चाहिए तो वहाँ तक आ जाएगा, सिक्सटी फ्रेम चाहिए तो वहाँ तक आपको दिखाई देगा। और ये एरिया टू रेंडर हमने कौन सा पूरा व्यू का चाहिए या सिलेक्टेड एरिया का चाहिए, जैसे हमने कुछ सेलेक्ट किया आ, कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट तो हमने यहाँ पे करना होता है। और मैंने अभी व्यू पे रखा है। ये आउटपुट साइज़ होता है कि तुम्हें किस आउटपुट साइज़ में चाहिए। और नीचे इसके कुछ रेजोल्यूशन भी दे रखे हैं, जैसे मैंने अभी विफ्ट दे रखी है टू के, टू के यानी टू फाइव सिक्स ज़ीरो करोगे तो इतने ये टू के होती है। बाकी आपको साइड में दिखाई दे रहे होंगे। अगर मैं यहाँ पे नाइन्टी ट्वेंटी करूँगा तो वो अपना आप ही दे देगा कि ninety twenty one zero eight zero P. और अभी मैं फ़िलहाल के लिए टू के दे रहा हूँ। और बाकी साइड में आपको दिखाई दे रहे होंगे कि यहाँ पे टू के कुछ फॉर्मेट्स दे रखे हैं। यहाँ पे आपको बाकी कुछ नहीं छेड़ना।
आ, बाकी सेटिंग्स हो रखी है, आपको यहाँ पे कुछ नहीं छेड़ना। यहाँ पे एक है रेंडर आउटपुट, जहाँ आपको लोकेशन देनी है सेव फाइल की अपनी, जहाँ पे जेपेग जो भी पी एन जो भी आप रेंडर निकालोगे वहाँ पे आप एक फोल्डर क्रिएट कर लोगे और <clears throat> जहाँ पे भी आपको देना हो। तो ये तो हो गई। या तो आप डायरेक्ट ऊपर से सेव फाइल टिक को ऑफ होगा और टिक ऑन करके यहाँ से आप डायरेक्ट कर सकते हो, नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है सेव फाइल करने को। यहाँ से आपको बाकी कुछ नहीं सुनना है, स्क्रिप्ट ये यूज़ में नहीं है, ये बाकी जो होती है सब सीन यही। बाकी ये जो सो वी एफ बी अगर तुम्हें सिंगल फ्रेम बट यहाँ पे अभी ब्लैंक आ रहा है तो इसका भी काम नहीं है। इसके बगल में जो स्टार्ट इंटरेक्टिव है जो कि मैंने अभी समझाया था, अगर जिस फ्रेम पे तुम हो उसी फ्रेम का वो यहाँ पर शो करेगा। अगर मैं इसे आगे पीछे करता हूँ तो आ, उसी फ्रेम का शो होगा यहाँ पे कि मेरे को जैसे अभी दिखाई दे रहा है। मैंने अभी लाइटिंग ऑफ कर रखी है जैसे, तो मेरे को अभी ब्लैंक दिख रहा था, बस मैंने ब्लूम क्लियर चला रखा था। तो मैं यहाँ पर अभी कुछ लाइट्स ऑफ कर देता हूँ, ऑन कर देता हूँ और कैमरा ऑन कर देता हूँ, जिसकी वजह से हमें थोड़ा शो हो। और यहाँ पे हम यहाँ पे इन्वायरमेंट मैप चढ़ा सकते हैं। इन्वायरमेंट मैप कैसे चढ़ाते हैं ये मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया होगा या आपने वीडियोस देखी होंगी उसमें बता दिया होगा मैंने कि इन्वायरमेंट इसको, ठीक है। यहाँ पे हमने इन्वायरमेंट मैप भी चढ़ा दिया है ताकि जब हम रेंडर निकालें तो गाइस कुछ ऐसा सा आउटपुट आएगा। ये देखो थोड़ा हमें क्लियर दिखने लग जाए। तो हमने यहाँ पे इन्वायरमेंट मैप चढ़ा दिया। अब तुम यहाँ से पासिस लिमिट पासिस लिमिट दे सकते हो। अगर तुम ज़्यादा दोगे तो उतनी टाइम लिमिट बढ़ जाएगी, अगर तुम कम दोगे तो उसी टाइम से टाइम लिमिट बढ़ती जाएगी। अगर तुम अभी 10 से 15 के बीच दोगे तो time obviously five to six hours लगाएगा रेंडर्स निकालने में। तो पासिस का यहाँ पे यहाँ पे पास लिमिट जितना सही दोगे उतना अच्छा रेंडर आउटपुट निकाल देगा। और यहाँ पे डी नॉइजिंग को हमेशा कोरोना हाई क्वालिटी पे रखना है। और यहाँ पे इन्वायरमेंट डायरेक्ट तुम यहाँ से भी कर सकते हो और नीचे, और यहाँ पे तुम इन्वायरमेंट मैप पे जब डबल क्लिक करोगे तो बिट मैप का ऑप्शन वो तुम्हें आता होगा, नहीं तो मैं उसकी भी वीडियो क्रिएट कर दूंगा कि इन्वायरमेंट होता कहाँ से है, डाउनलोड कहाँ से करते हैं और पूरा बता दूंगा। और यहाँ पे कुछ ये सेटिंग्स है कैमरे के अंदर, जो भी तुमने कैमरे के अंदर डेप्थ ऑफ फील्ड दे रखी। अब यहाँ पे हम शार्पनिंग ब्लरिंग जो भी तुमने दिया हो आ, वो तुम ऑन कर सकते हो यहाँ से। तो जैसे मैंने अभी शार्पनिंग और ब्लरिंग नहीं दे रखा, मैंने ब्लूम एंड ग्लेयर दे रखा है। अब इसकी भी मैंने वीडियो बना रखी है, प्रीवियस में वीडियो जाके देख लेना। ठीक है कि मैंने ब्लूम एंड ग्लेयर जो मैंने यहाँ पे बना रखा है नियॉन इफेक्ट, वो वीडियो जाके प्रीवियस वीडियो में देख लेना, मैं लिंक प्रोवाइड करा दूंगा इस वीडियो में।
तो बाकी इसमें कैमरा सेटिंग में और कुछ नहीं छोड़ना। बाकी ये जो सेटिंग्स होती है वो तुम अपने योर ओन वे अपने तरीके से कर सकते हो, अपने वे से कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे डेप्थ ऑफ फील्ड नहीं दिया है। डेप्थ ऑफ फील्ड की भी वीडियो चाहिए हो तो मैं वो भी बना दूँगा कि डेप्थ ऑफ फील्ड एक्चुअली देते क्यों हैं, क्या चीज़ है। यहाँ पे परफॉर्मेंस में कुछ नहीं चाहिए, जो पहले से ही होता है उसी को रहने देना है, और बाकी सिस्टम में भी कुछ नहीं करना, ये भी यहाँ पे तो यहाँ पे कुछ नहीं। और यहाँ पे जो रेंडर एलिमेंट्स हैं ये हम पासिस देते हैं ताकि जो हमारा आउटपुट आए वो सही तरीके से आए। जो हमारा जो एक्चुअली रेंडर निकलता है वो फाइनल आउटपुट नहीं होता है, उसके हम कुछ पासिस एकदम रियलिस्टिक बनाने के लिए हम उसको कंपोजिटिंग करते हैं और उसमें पासिस को हम ब्लेंड करते हैं। अगर उसके ऊपर बता दूंगा कि मैं क्यों लगाते हैं हम, इसमें भी बता दूंगा, आगे जाके मैं आपको ये भी दिखा दूंगा कि आ, जो ये पासिस हैं वो एक्चुअली दिखते कैसे हैं, तो तुम्हें थोड़ा आइडिया आ जाएगा कि पासिस हम देते क्यों हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ पासिस मैंने ले रखे हैं पहले से ही, तो तुम भी यहाँ पे देते हो। मेन इसमें होता है डायरेक्ट होता है, एमिशन होता है ताकि अब आपने लाइटिंग दे रखी हो, रिफ्लेक्ट होता है कि रिफ्लेक्शन के लिए, रिफ्रैक्ट होता है। तो हम यहाँ पे आ, कुछ डेप्थ दे देते हैं, जैसे कि डायरेक्ट हो गया, emission, reflect, G depth, idea, ID, alpha, bloom के लिए सेटिंग और टी एक्स टेक्स्ट मैप। जो सिटी टेक्स्ट मैप है उसमें तुम ए ओ दे सकते हो, मैं आगे जाके बता दूंगा कि वहीं पे बताऊंगा मैं। अभी मैं सिर्फ अभी लगा रहा हूँ कि मैं कौन-कौन से पासेस यूज़ कर रहा हूँ, वो जाके तुम वीडियो में देख लो। अभी मैं कोरोना ए ओ चढ़ा रहा हूँ। मैं ए ओ मेन होता है कि हमें डिटेलिंग अभी दिखाता हूँ, टू मिनट्स पहले यहाँ पे ये समय को सेटिंग्स करने दो, उसके बाद मैं दिखा दूँगा प्रॉपर। अब मैंने यहाँ पे कुछ, अब मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पे कुछ पासिस मैंने रेंडर निकाल रखे थे, क्योंकि रेंडर निकालने में टाइम निकल रहा था, तो मैंने पहले से ही रेंडर्स निकाल रखे थे। तो मैं यहाँ पे कुछ रेंडर्स दिखा देता हूँ, जैसे मैंने देखो यहाँ पे, और ये हो गया टी एक्स टी मैप। यहाँ पे देख सकते हो तुम, अगर इसको तुम ब्लेंडिंग इफेक्ट दोगे कंपोजिटिंग आफ्टर इफेक्ट कोई भी कंपोजिटिंग सॉफ्टवेयर में, तो वहाँ पे तुम्हें फ़र्क नज़र आएगा। तो मैंने भी उसकी वीडियो बना रखी है कंपोजिटिंग के पीछे, तो उसमें तुम नज़ इफेक्ट समझ सकते हो कि कितना फ़र्क आ जाता है जो फाइनल आउटपुट रॉ मटेरियल से पूरी कंपोजिटिंग कंपोजिटिंग में मेन सीसी का काम होता है, कलर करेक्शन का। तो हम जो भी निकालते हैं उसके अंदर, अब ये देखो मैंने ब्लूम क्लियर का निकाला था, जो आईडी आईडी इसीलिए यूज़ किया जाता है, ये शेडिंग हो गया, ठीक है।
बाकी ये सब आईडी, जो आईडी अभी देखा था आपने, वो आईडी इसीलिए यूज़ किया जाता है, कभी पैचेस बन जाते हैं कभी कभार मॉडल्स में, तो हम वहाँ पे पैचेस को ठीक करने के लिए हम आईडी का पासिस लगा लेते हैं, जिससे कि वो पासिस वो हो जाते हैं, पैचेस थोड़े ख़त्म हो जाते हैं। तो अभी हम यहाँ पे सिंगल फ्रेम निकालते हैं, अभी मेरे को रेंज नहीं देना, अगर आपको पूरा आउटपुट देना है तो ये लाइटिंग है। और मैं सजेस्ट करूँगा कि पासिस लिमिट टेन रखें, सेवन टू टेन के बीच रखोगे तो इतना ही आएगा। और अब हम यहाँ पे रेंडर निकाल देते हैं, ज़्यादा मत रखना अगर लो लो एंड पीसी है तो तुम्हारा अच्छा खासा है तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो गाइज़ यहाँ पे रेंडर निकाल चुके हैं हम, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। जाके लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं, बाय।